तो सुधार हो जाएगा, वरना जीवन पर्यंत सुधार नहीं होगा। और अगर Answer Writing सुधार नहीं हुआ तो मेंस आपका होगा ही नहीं कभी, घूमते रहिए। पढ़ाना मुझे फ्रांसीसी क्रांति था, लेकिन जब आप लिखते हैं तो ऐसा लिखते हैं। एक चीज और है, हैंडराइटिंग, ये तो आपका, इसको तो आप ही को बदलना, मुझे नहीं बदलना। हैंडराइटिंग ये नहीं कहता हूं कि मोतियों की तरह सुंदर सुंदर हो, लेकिन हैंडराइटिंग ऐसा जरूर हो कि कोई भी पढ़ सके उसको, कोई भी पढ़ सके। याद रखिएगा, आपकी हैंडराइटिंग कोई पढ़ पाता है कि नहीं? हमको तो लगता है दोबारा आप लिख देते हो कि लिखने के बाद खुद आपको पढ़ने के लिए दे दिया जाता हो, नहीं पढ़ पाते होंगे। कुल हड़प्पाकालीन हैंडराइटिंग आपका रहता है, है ना। आइए, प्रश्न को ना समझना। आपको अस्थायी बंदोबस्त दे दिए, फॉर द एग्जांपल्स आपको समझा रहे हैं, आपको परमानेंट सेटलमेंट दे दिए, आपने रैयतवाड़ी महालवाड़ी लिखना शुरू कर दिया। क्यों? उसका चर्चा कहां था? मतलब कुछ भी जो मन आए लिख दिए। ऐसा कोई खता करता क्या? एक महीने के बाद आपको मेंस लिखना है, टाइम है आपके पास नहीं, और कर रहे हैं बैठ के मजाक। आप घर से लिखने दिए तब चौपट करके लाके दिए मुझे, जो यहां लिखने दे देते तो, तो पता नहीं क्या होता आपके साथ। मैं गलत हूं? यहां वाले का माफ है क्यों 10-15 मिनट तो Sujeet sir देते हो क्लास में लिखने के लिए, तो चलो भाई जो जो मेन मेन पॉइंट हो आप लिख देते हो। लेकिन जो घर में आपको लिखने के लिए देते हैं, जिसमें 40 से 45 मिनट टाइम आप ले लेते हैं, उसके बाद भी आप क्वेश्चन को नहीं समझ पाते हैं। अगर यहां नहीं समझ पाए तो सारा खेल चौपट यही हो गया आपका। और आपको हम बताए थे कि क्वेश्चन को ब्रेक कीजिए, जितना हो सके 2 पार्ट, 3 पार्ट, 4 पॉइंट, 5, 6, 7, 8, 9, 10, एक एक पॉइंट ब्रेक कर दीजिए और फिर वहां से निकालिए कि आखिर ये रास्ता कौन सा दे, देता मुझे, कहां मुझे जाना है, क्या इसका एड्रेस है। पता चल रहा है कि एड्रेस जो है अपने घर से 5 घर के बाद वाला पड़ोसी में है, और पहुंच कहां रहे हैं, वो पड़ोसी के पास में, जहां आपका दिमाग लग रहा है। तो क्या होगा, झापड़ के साथ पता नहीं क्या क्या होगा, होगा ही नहीं होगा। आप वही गलती तो कर रहे हैं, और वजह आज सामने वहां के खड़ा होकर चिल्ला रहे हैं आपको। आप कल के भविष्य के SDM-DSP हैं, आप ऐसी हरकत कर रहे हैं, मौका मिलेगा? ये सौभाग्य है कि आप सब यहां से लेके वहां लास्ट तक बैठे हुए सब History Optional में, आप सबका हो गया है प्रीलिम्स, उसके बाद भी ये स्थिति है। इसलिए पहली बात है प्रश्न को समझे, दीजिए टाइम, जब तक समझ ना लीजिए तब तक पेन को चलाइए मत।
पहली क्लियर कॉन्सेप्ट किए ना गलत सब लोग, जो लोग सही किए उनके लिए तो कोई बात नहीं है, वो तो अपने मन में जान ही रहे कि मैंने सही किया, लेकिन जो खता किए हैं वो समझ गए। दूसरी बात, भूमिका। क्यों भूमिका आप लिख रहे हैं? भूमिका लिख के डैश दे के आप भूमिका लिख रहे हैं। आयोग को पता नहीं है कि प्रथम के जो पांच पंक्ति होंगे वो भूमिका का होगा, इंट्रोडक्शन का होगा। वो इतना बड़ा छोटा सा बच्चा है, उसको बताइएगा देखो ये भूमिका है, तुम इसको ध्यान से पढ़ना। बताने के बाद ये तमाशा है, कहां से आए हैं? हम सोच रहे हैं कि स्टैंडर्ड को बढ़ाएं, अब जो है आपका मेंस Answer Writing जो है उसको सेकेंड स्टेज में ले जाकर छोड़ें। हो गया पांच दिन छह दिन, क्या करेंगे? अभी बेसिक इनका सही नहीं है, क्या हम अंदर जाके देखें कि क्या तुम लिखे हो? इसलिए ध्यान लिखिएगा, ना भूमिका ना निष्कर्ष, और यहीं पे लिख देते हैं ना उत्तर। ये तीनों कंबाइन होना चाहिए आप में। अगर ये तीनों है तो गलत बात है, लिख लीजिए साइड में। ये तीनों में से कोई भी लिखा हुआ नहीं होना चाहिए आपकी कॉपी में। आपका कॉपी एकदम पूरी पानी की तरह पवित्र होना चाहिए। किसी के पास जाए तो दिल से नंबर दे, उसको ये चीज एहसास करवा दीजिए एक क्वेश्चन के बाद कि यही SDM की कॉपी है और इसमें दो तुम नंबर। टाइम पास करने वाला लिखान मत लिखिए, वरना उठाकर टाइम पास कर देगा आपकी कॉपी को। एवरेज भी दे देगा तो इज्जत बच जाएगा, और बिलो एवरेज दे दिया तो पता नहीं कितना साल पीछे भाग जाइएगा। जा रहा है ना, जो दिक्कत होगा तुरंत हाथ उठाइएगा, सर ये नहीं समझ में आया। अशुद्धियों को ना लिखें। अशुद्धियां तो इतना करते हैं कि पता नहीं चलता, लोग को राजनीति लिखने नहीं आता, आर्थिक लिखने नहीं आता, अति लिखने नहीं आता। और देख लीजिए आपकी कॉपी में से करके सर्किल किया हुआ है, आप देख लीजिए अपनी अपनी कॉपी। आपसे ये उम्मीद नहीं किया जाता है। कुछ ऐसी वर्ड हैं जहां पे आप गलत नहीं कर सकते हैं। भू राजस्व, ये हालात है। पुनर्जागरण ऐसे है, जबकि होना चाहिए ऐसे। क्या इसका कोई माफी है? कोई धरती पे माफ कर सकता है आपको? उसमें भी History Optional. इसलिए यह चीज भी आपके दिमाग में होना चाहिए Answer Writing लिखने वक्त। जिस समय आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठते हैं और लिखना बनाना शुरू करते हैं तो आपके दिमाग में क्या आता है? Sujeet sir किसी भी हालत में इंटरव्यू कॉल आना चाहिए, और इंटरव्यू कॉल अगर लाना है तो इन सब चीजों से दूर हटना, भागना है। अगर ये सब आपकी जिंदगी में चिपका हुआ है तो इंटरव्यू कॉल लाने नहीं देगा, चाहे आप कितना भी प्रचंड विद्वान क्यों ना हो। खूब आप लिख लियो, खूब प्रैक्टिस कर लियो, अरे बढ़िया से बढ़िया घड़ा में थोड़ा सा छेद अगर होता है तो पूरा पानी रिस्क निकल जाता है, चाहे वो पत्थर का हो या संगमरमर का हो।
यहां तो जिंदगी दांव पे लगी हुई है। 0.001% सिलेक्शन हो रहा, सोच लो कितना छोटा नंबर है सिलेक्शन का। 6 लाख में 800, अगली बार तो 10 लाख बैठेगा और सीट होगा 500। सोचो क्या हसर होने वाला, कहां गई हुई है बेरोजगारी। और नंबर ऑफ स्टूडेंट हर साल बढ़ते जा रहे हैं, घटने का नाम ही नहीं ले रहा। मैं डरा नहीं रहा हूं, कभी मत समझना मैं डरा रहा हूं, मैं आपको एक आईना दिखा रहा हूं, देख सकते हो तो देख लो, बाकी जिंदगी आपकी है, जो आप चाहेंगे वही होगा। मेरा काम क्या है, मेरा तो कॉपी चेक करने का काम है, गलती होगी मैं गलती दे दूंगा, लेकिन इन सब चीजों से दूर निकलिए। नेक्स्ट है पैराग्राफ। जब आप लिखने बैठते हैं तो एक लंबी लाइनिंग लिख देते हैं। लंबी लाइनिंग जब लिखते हैं, जब मैं कॉपी चेक करता हूं तो मुझे ऐसा फील होता है जैसे लग रहा है सामने वाला जो है उसके मन में जो जो चीज आते गया आते गया, लिखते गया लिखते गया, उसे ये नहीं पता हुआ कि पैराग्राफ भी बदलना, उसे ये नहीं पता हुआ कि कहीं कोमा भी लगा रहा, उसे ये नहीं पता हुआ कहीं अशुद्धियां भी होगी, उसे ये नहीं पता है कि कितने लाइन में पैराग्राफ को बदलना है। बस जो मन में आया वो लिखते चला गया, लिखते चला गया। तो जो मन में आया लिखते चला गया, लिखते चला गया, तो इसका मतलब है आपका जो Answer Writing हिस्ट्री का है वो Answer Writing नहीं है बल्कि वो स्टोरी है, और वो बिलो एवरेज है। इसी चीज पे तो काम करना है, इसी चीज के लिए तो आप हमसे जुड़े हैं, और स्टोरी लिखने के लिए हमसे जुड़े हैं, बताइए। और ये क्लास, ये टॉपिक पे ये लास्ट बार डिस्कशन है, अब कभी नहीं। अंतिम दिन जब आपको पूरा तैयारी करके आयोग के पास भेजेंगे युद्ध करने के लिए, तो अंतिम दिन ये बता देंगे, उसके इसके बीच में आप कभी नहीं, क्योंकि क्लास डिस्टर्ब मेरा हो जाता, मुझे मैं पढ़ाने के लिए आऊं, टाइम मेरा लिमिटेड है। लेकिन यह भी बताना जरूरी है, लिखने अगर नहीं आएगा तो सारा खेल ही चौपट हो जाएगा आपका। गई ना दिमाग में बातें। हिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है, बस हिस्ट्री को लोग समझ नहीं पाते, इसलिए हिस्ट्री कहता मैं भी तुझे समझ नहीं पाऊंगी, रख लो जो करना करो। हिस्ट्री को पकड़िए, समझिए, देखिए, बड़ा सॉफ्ट है, सारे सब्जेक्ट में सबसे सॉफ्ट है हिस्ट्री। थोड़ा सा अगर उसको दबाने की कोशिश कीजिएगा हाथ से निकल के भाग जाएगी। एकदम सोच समझ के लिखना होगा, हर एक शब्द का मीनिंग होगा। जहां कहानी में एक बार लय में घुसा दिमाग, उसके बाद तो फिर कहानी की झड़ी लग जाएगी, फिर आप रोक नहीं पाइएगा खुद को, है ना श्लोक जी। नेक्स्ट है ये सब पॉइंटिंग जो आप देते हैं। देखिए क्या Sujeet sir ये सब पॉइंटिंग देंगे तो गलत हो जाएगा? गलत नहीं होगा, आपका मार्क्स गिर जाएगा नीचे। गलत तो कुछ भी नहीं है, हम एक एक मार्क्स के लिए संघर्ष कर रहे हैं और जान के हम गलत कर दें। आपको तो सिंपल बता दिए, पॉइंट दीजिए और पॉइंट देके लिखना शुरू कर दीजिए। आप क्या कर रहे हैं, हेक्स टैग या फिर स्टार एरो क्यों दे रहे हैं? ये क्या मतलब इसका देने का, इससे क्या हो रहा है आप बताइए। ये सब गलत नहीं है, लेकिन ये सब जो है आपके नंबर को गिरा देगा।
560 में सिलेक्शन और पांच सौ उनसठ आया तो क्या होगा आपके साथ? वेटिंग लाइन, उम्मीद रहेगी सिलेक्शन नहीं होगा। कभी देखें जिसका वेटिंग लाइन रहता बस एक नंबर से रुका हुआ है लेकिन वेटिंग में है, हो जाएगा, कभी नहीं होता उसका। हाँ बोलिए ना।
दो नंबर से ऊपर।
हाँ
आंसर
क्लास में बैठे हुए सोचे कितने दिन तक शाहबाज जी खाना नहीं खाए होंगे और रोते होंगे तो इनके आंसू को कौन पोंछने आता होगा? कोई धरती पर है ऐसा अवतार? सिर्फ ऊपर में खुदा देख रहा होगा, नीचे में ये इनकी आत्मा देखती होगी ये रो रहे हैं, बाकी कोई नहीं देखता होगा। दो नंबर समझते हैं? दो नंबर का वैल्यू पता चलता है?
पाँच सौ बत्तीस का कट ऑफ था, पैंसठ नंबर, पाँच सौ तीस का नंबर है उनका।
सुने है ना आपके सामने क्लास में? दो नंबर अगर आयोग दिल से भी दे दिया होता तो आज ये कहीं ना कहीं किसी न किसी जिला में कोई ना कोई पद पे बैठे होते अधिकारी बनके, है ना? इसलिए बड़ी बारीकी से बात कर रहा हूं, आप समझिए मेरी बात को। मेरी बात को अगर कोई समझ रहा होगा यहां पे जो इंट-, जो ऑलरेडी मेंस लिखे होंगे उनको समझ में आ रहा होगा क्या बोल रहे हैं Sujeet sir. बाकी जो बैठे हुए पहली बार वाले उनको थोड़ी कुछ पता चलता होगा, उनको तो जैसे चल रहा चलने दो। नेक्स्ट है मैप ना बनाना। फ्रांसीसी क्रांति आए और वहां मैप ना बनाइए, ये क्या मतलब है? फ्रा-, और जो लोग मैप बनाए वो मैप नहीं बनाए, मजाक किए हैं, उनका मैप नहीं बना हुआ है। आपका भी दिया हूं, सेंटर में कर दिया हूं, मैप ने मजाक किए, इतना में मैप बनाते हैं। देखिए ना, ये मैप होता है। आप सिविल सर्वेंट है ना, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं ना, कल के डेट में अधिकारी बनिएगा, आप ऐसे कर रहे हैं। आपको इंडिया का मैप बनाने नहीं आता, आपको फ्रांस का मैप बनाने नहीं आता, आपको अमेरिका का मैप बनाने नहीं आता। आप सोच रहे हैं कितना नंबर पीछे भाग रहे हैं। और एक एक नंबर से अगर एक नंबर कम हो, यही विकास जी हैं, एक नंबर बस कम था, इसकी वजह से वो DSP बन गए, सिर्फ एक नंबर से। और फिर इस बार स्ट्रगल कर रहे हैं, बस एक नंबर, एक नंबर में रैंक कम से कम बीस पच्चीस लोग पीछे भागते हैं, कम से कम बता रहे हैं, कई जगह तो पचास साठ लोग पीछे भाग जाते हैं, बस एक नंबर से, पॉइंट समथिंग समथिंग से नीचे भागता दस बारह। मानते हैं इस बात को? मैप जब आप आ गए हैं, कूद गए हैं कि मुझे सिविल सर्विसेज की तैयारी करना है, तो मैप में वो दम होनी चाहिए कि जब मैप बनाइए तो परफेक्ट मैप बनाइए। आप करना कुछ नहीं चाहते, पाना सब कुछ चाहते हैं। इसलिए क्या होता है, जहां है वहीं रह जाते हैं। आप जिसको कोसना कोस लीजिए बैठ के, कोई फर्क नहीं पड़ता।
आप कुछ चाहते कहां हैं? अगर चाहते तो ऐसी गलती करते। सारा लोग बोला नहीं कि हम देखे हैं, यही चीज उस दिन बताए थे, फिर आज बता रहे हैं, और फिर लोग यही गलती किए हो। जाकर देखिए, आपने लिखा हुआ मिलिए मुझसे, क्या गलती की है। आपको मैप अभी तक नहीं बनाने आ रहा अमेरिका का, हद है। कौन सा काम और एक्स्ट्रा काम कर रहा है आपको? अगर रियल में 20 से 25 बार इंसान अगर मैप को एक बार देख ले तो जीवन भर याद हो जाए। हम कोशिश करना ही नहीं चाहते हैं, हम चाहते हैं सब कुछ हमें मिल जाए, सब कुछ Sujeet sir उठाएं उठाकर डाल दें। नहीं, संभव ही नहीं है। Sujeet sir सिर्फ रास्ता दिखाने के लिए खड़े हैं, बस मैं रास्ता दिखा सकता हूं। आइए नेक्स्ट है फॉर्मेटिंग। लिखते हैं कई लोग ऐसे हैं जो लिखते हैं बड़ा शानदार, हाँ आइए thank you. कई लोग लिखते बहुत अच्छा नो डाउट, लेकिन उनकी जो कॉपी आप देखिएगा ना तो लगेगा कहानी चल रहा। इंसान पढ़ते पढ़ते उसको चेक करते करते इरिटेट हो जाता है। जाहिर सी बात है, पैसा लिया हूं तो मैं तो अच्छा कमेंट करूंगा ही करूंगा, वरना भाग जाएगा। तुम भाग जाओ या कुछ कर लो, जो सही है वही कमेंट करेंगे हम। आपको रहना रहो, जाना जाओ। पास करने के लिए आए हो कि क्या करूं, ज्यादा से ज्यादा नंबर दे दूं, है ना विजय जी, है ना सही बात? फॉर्मेटिंग, एक बार फॉर्मेटिंग में लिखिए। जब दार्शनिक की बात आई तो कम से कम फॉर्मेटिंग में जिस जिस दार्शनिक की बात आप कर रहे हैं उसको एक बार फॉर्मेटिंग में क्यों नहीं दिखा रहे हैं आप? चाहे आप फ्रैंकलिन की बात करें, पेन की बात करें, या फिर जॉर्ज वाशिंगटन की बात करें, अगर सबकी बातें हैं, सबकी यहां पे चर्चा है, सबका जो अमेरिकी क्रांति में योगदान है, तो क्यों ना आप फॉर्मेटिंग दिखा रहे हैं? बस लिखते जा रहे हैं, लिखते जा रहे हैं, कुछ नहीं है। कहीं ये नहीं है अंडरलाइन भी कर दें कि हाँ ये चीज इंपॉर्टेंट है इस लाइन का, कहीं कोई अंडरलाइन नहीं है। क्यों? क्योंकि आपका दिमाग ये कैच कर रहा है कि एक बार लिख रहे हो, लिखते जाओ, जहां रुके तो आगे का लाइन गया। हमसे आप पूछो ना आपकी दिमाग की हरकत, और ब्रेक लगाना तो आता नहीं है Sujeet sir, तो जैसे लिख रहे हो ब्रेक नहीं लगा के, ऐसे भी तो तुम पास नहीं कर रहे हो, तो बेहतर कुछ बदलाव किया जाए, कम ही शब्द लिखे, बेहतरीन तो लिखे, क्या गलत बोल रहे हैं? इस चीज का ध्यान रखना। और लास्ट में आप लिखते हैं उत्तर, उत्तर उत्तर कुछ मत लिखिए, सिंपल लिख के निकल जाइए। किन्हीं को कोई डाउट हो तो बताइए। हाँ बोलिए। फॉर-, फॉर्मेटिंग तो क्लास ही में करवाते हैं, अब यह पहला क्लास है ना, सक-, वही ना, आज दूसरा क्लास है ना, अभी थोड़ा सा रुकना होगा। हाँ
सर अगर बाई चांस मतलब एग्जाम के में लिख फॉर्मेटिंग अगर छूट जाता है, वही दार्शनिक वाला बताएं तो फॉर्मेटिंग अगर छूट गया तो जैसे दार्शनिक का नाम लिखना तो अंडरलाइन करके निकल सकता है।
हाँ हाँ क्यों नहीं, जो छूट गया उसका तो बात ही छोड़ दीजिए, क्योंकि वहां क्या है, जो निकल गया वो निकल गया, लेकिन जो आगे है उसको तो संभाला जा सकता है। बस वहां तो निकलेगा ही निकलेगा, वहां ना निकले इसीलिए तो यहां घुसाते हैं हम। और किस लिए घुसाते हैं? कौन सा हमको अवार्ड मिलेगा क्या घुसाने के बाद? कुछ है, कोई देगा हमको अवार्ड कि हाँ Sujeet sir बहुत गुस्सा है, एक काम कीजिए दस हजार रुपया और ले लीजिए। इसीलिए नहीं कर रहे हैं कि आपको बार बार आपके दिमाग में प्रेशर डाल रहे हैं ताकि आप वैसा करने पे मजबूर हो जाओ और दस दिन के बाद आपके दिमाग में आदत डाल दूं। आदत डालने के बाद वो करिए के जाइएगा। एक बार जो आदत हो जाता है ना वही आदत होता है। आप कहां से एंट्री करते हैं? सामने दरवाजा से ना, यहां से कोई एंट्री करता है? क्यों? आदत हो गई है। लड़कियों को पता है कि आगे में हम बैठते हैं, यहां से करें, वो भी कहां से करेगी? वहीं से करेगी। उसको नहीं पता कि आगे का दरवाजा है, दोनों खुला हुआ है, क्यों वहां से करती है? क्योंकि आदत। इधर देख लो ना, बस अलग रामायण कथा है। और फिर फीडबैक आएगा, फिर दौड़ के आना मुंह दिखाना है। क्लास की हर एक बात अच्छी होती है, समझा करो, वरना फिर आना नीचे बैठे रहना दस मिनट खड़े रहना भीड़ में, उसके बाद कहेंगे ये बताइए क्या है, अच्छा लगेगा दस मिनट बर्बाद होगा तो खड़ा होके। तो ये चीज जो है आदत है, इस आदत को बनाने के लिए ही हम आपके साथ खड़े हैं। एक तो ये, दूसरा हमारा प्लानिंग क्या था आपको समझाते हैं। तीन स्टेज में, first stage, second stage, third stage, तीन स्टेज में हमें काम करना है। फर्स्ट स्टेज का टाइमिंग जो हम फिक्स किए हुए थे मात्र दस दिन, टेन डेज बस। इस टेन डेज में जितनी बेसिक बेसिक बातें हैं उन सारी बेसिक बातें जो है आपके कॉपी से निकल जाए। बेसिक गलती आप गलती से भी गलत ना करो। ये दस दिन का टाइमिंग था, आज हमारा छह दिन निकल गया ना, छह दिन हो गया लिखे हुए, नहीं छह दिन से हम लोग लिख रहे हैं, अभी भी वो बेसिक चीजें नहीं निकली है। लेकिन उम्मीद है इस वीडियो के बाद आपका बेसिक चीज समाप्त हो जाएगा, अब वहां गलती आप नहीं करेंगे। अब सब कुछ समझ में आया? उसके दस दिन इसका टाइमिंग लिए थे, उसके बाद यहां पे पूरा मैंने तीस दिन का टारगेट लेके चल रहा था। ये तीस दिन के टारगेट में अब तक के जितने भी BPSC में क्वेश्चन आए हैं वो सारा कंप्लीट करवा दूं, आपको बनवा दूं ए टू जेड।
यही मेरा टारगेट था तीस दिन में। और जो बचा हुआ तीस दिन है इसमें पूरा स्टैंडर्ड जहां संभावना बन रही है, ये ये टॉपिक का ये ये सब क्वेश्चन जो है एकदम पूरा हॉट मुद्दे में पहुंचा हुआ है, उसमें ये पूरा जो बचा हुआ दिन है उसको कंप्लीट करवा दूं और रिजल्ट रुकेगा कैसे? देखिए प्रॉब्लम है, आप मुझे आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं, हम करें तो क्या करें, हम खुद ही मजबूर हो जाते हैं। बताइए ये सब बातें अभी बताना है, जबकि उस पहली क्लास जब बताए थे, पहली दूसरी क्लास के बाद जब अमेरिकी क्रांति खत्म हो गई थी, तब हमने आपको बताया था ना कि ये वर्ड सारे के सारे वर्ड जो है राक्षस वर्ड है, इससे बच के रहना। याद है? अभी भी आपके दिमाग में चल रहा होगा। आपने क्या किया, उन सारे वर्ड को उसमें डाल के रखा। और देखिए आज आप देख लीजिए अपनी कॉपी को, अगर यकीन नहीं होता है उसी के लिए लिखा हुआ कि मिलिए आके। आप कोई भी अपनी कॉपी लिखे जिनमें लिखा हुआ मिलना है, उन सब में देखिए ये सब प्रॉब्लम आई हुई है। तो मैं उम्मीद करूं कि आज के बाद ऐसी गलती नहीं आप कर कीजिएगा। देखिए मैं आपसे बड़ी प्यार से और दिल से ईमानदारी से आपको बहुत मानता हूं, आपको भी और जो लोग ऑनलाइन में हैं सबको भी। क्या आप पूरी ईमानदारी के साथ में मुझे हंड्रेड परसेंट देंगे? कैसे लिखते उसे कोई मतलब, लिखाना मेरा काम है, लेकिन जो बेसिक गलतियां हैं ये सब, एक सेकंड, ये सब नहीं करनी चाहिए, वो तो हम बता नहीं सकते, वो तो आपका दिमाग काम करेगा ना, कहां करना कहां नहीं। हाँ पूछिए।
सर पॉइंट फॉर्म में लिख सकते हैं कि नहीं कि हर एक जगह पैराग्राफ में लिखना
देखिए दो चीज है, एक ये अच्छी बात बोले कि सर पॉइंट फॉर्म में लिखा जाए या स्टोरी रूप में लिखा जाए। मैं कहूंगा जहां जरूरत पड़े ना आपको पॉइंट फॉर्म, वहां दो तीन पॉइंट फॉर्म भी दीजिए और जरूरत पड़े तो स्टोरी फॉर्म में भी लिखिए, दोनों मिक्स करके लिखिएगा तो मजा आएगा। मैं ये भी नहीं कहूंगा एक सेकंड सिर्फ पॉइंट वाइज में लिखिए, नहीं, जरूरत पड़े तो स्टोरी वाइज भी कई ऐसी जगह होता है जहां पे स्टोरी वाइज ही अच्छा वो लगता है, हर जगह पॉइंट वाइज अच्छा नहीं लगता क्योंकि उस शब्द फिर घट जाएंगे आपके। हाँ बोलिए।
सर मेरा क्वेश्चन है कि पता चला क्वेश्चन में निष्कर्ष किसका आंसर देना है, इसका इसलिए देना है, इसमें आपने क्या भूमिका निष्कर्ष उत्तर नहीं लिखा, तो क्वेश्चन में कि निष्कर्ष।
आप, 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 आपका भी पहला क्लास है ना, अभी तो पहले आपको दिखाएंगे।